हे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं इंस्टाग्राम पर सेल लाने के लिए। तो अगर आप जानना चाहते हो कि इंस्टाग्राम पे आप क्या चीजें मिस कर रहे हो जिसकी वजह से आपको सेल नहीं मिल पा रहा है, तो इस वीडियो को पूरा देखते रहना। Let's go. So my name is Kiran, I am the best in the world and you are watching online money as usual. दोस्तों, आज की वीडियो में जैसे कि मैंने कहा कि मैं बताने वाला हूँ वो फैक्टर्स जो इंस्टाग्राम पे आपको समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपको सेल लाना है तो, because उन्हीं फैक्टर्स की वजह से आपको सेल मिलता है इंस्टाग्राम पे। तो सबसे पहला जो फैक्टर है गाइस, उसको बोलते हैं प्रोफाइल विजिटर्स। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि प्रोफाइल विजिटर्स कितने आ रहे हैं और आप गाइस इनको लिटरली आप इनको समझने की कोशिश करो कि 7 दिन में या 14 दिन में या 1 महीने में या 2 महीने में कितने ज़्यादा विजिटर आपके प्रोफाइल पे आ रहे हैं। इवन ये भी करने की कोशिश करो कि रोज के विजिटर कितने हैं आपके प्रोफाइल में, because यही वो विजिटर्स हैं जो आपके लिंक पे क्लिक करेंगे और आपके फनल में जाएंगे। Funnel, OPT and email marketing and retargeting, ये सारे बाद के फैक्टर हैं। सबसे जो पहला फैक्टर है कि कितने लोग आपके लिंक पर आ रहे हैं। तो आपको सबसे पहले इस चीज़ को अच्छे से काफ़ी सही से समझना पड़ेगा कि कितने विजिटर आपके प्रोफाइल पे डेली के आ रहे हैं, चाहे वो ऑर्गेनिक हो चाहे वो पेड हो। और अगर आप ऑर्गेनिक की बात करते हो तो ऑर्गेनिक रीच जो है वो पूरी तरह से अब इंस्टाग्राम से खत्म हो चुकी है। लेकिन बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो आपको कुछ ना कुछ ऑर्गेनिक रीच देते हैं। जैसे कि आप क्या कर सकते हो, आप कमेंट, लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा समय दूसरों के पोस्ट पे कमेंट करने पे, उनको अप्रिशिएट करने पे करोगे तो ये कुछ ऐसी ट्रिक्स है जहां से लोग आपके प्रोफाइल तक पहुंचेंगे। गाइस नेक्स्ट जो है वो है स्टोरी। गाइस स्टोरी आप कैसे यूज कर रहे हो? देखो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके लाख लाख फॉलोअर हैं लेकिन उनके स्टोरी में 1000 विजिटर्स भी नहीं आते हैं, और कई ऐसे लोग हैं जिनके 1000 फॉलोअर्स हैं और उनके स्टोरी में मोर देन 500 विजिटर्स आते हैं। लाइक मी, मेरे में ऑन एवरेज 350 400 तक स्टोरी विजिटर्स आते हैं पर डे ऑन पर स्टोरी, ठीक है, ऑन एवरेज मैं बता रहा हूँ। तो ऐसे ही बहुत सारी लोग हैं कि जिनके में बहुत ज़्यादा भी आते हैं, बहुत कम भी आते हैं। तो इसको आपको बहुत अच्छे से एनालिसिस करना पड़ेगा कि कितने लोग आपके स्टोरी से आ रहे हैं और आपको कैसे स्टोरी बनाओ कि वो लोग आपके लिंक तक, मतलब आपके प्रोफाइल तक जाएं और वहां जो लिंक होती है उस पर क्लिक करें और वो आपके प्रोडक्ट के बारे में जाने और एट the end आप उनको प्रोडक्ट सेल कर पाओ।
Next guys, last in the list, but बहुत बड़ा फैक्टर है ये और इसको कहते हैं एनालिटिक ऑफ पोस्ट। गाइस आप कितनी भी पोस्ट करो और उस चीज को चेक करो, लाइक 1 2 3, आपने 3 पोस्ट किया एक दिन में, सबके एनालिटिक्स को 24 आवर्स में चेक करो कि कौन सा पोस्ट बहुत दूर तक जा रहा है। इसका मतलब कितने ज्यादा विजिटर किसी एक पोस्ट पे आ रहे हैं। जिस पोस्ट पे ज्यादा विजिटर रहेंगे उस तरह की पोस्ट और क्रिएट करने की कोशिश करो। Then आप 3 और उस तरह की पोस्ट क्रिएट करो और फिर देखो कि उस 3 में से कौन सबसे अच्छा पोस्ट है। Then उस पोस्ट के बेस पे और नए पोस्ट बनाओ और ऐसे करके आप उनको स्टडी करते जाओ। जहां पर भी इन तीनों में, मतलब इन तीनों पोस्ट में नहीं, इन तीनों फैक्टर्स में, मतलब प्रोफाइल फैक्टर और आपका पोस्ट फैक्टर और स्टोरी, ये तीनों फैक्टर्स को आपको चेक करना है। जो चीज आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल है उस पर आपको काम करना है। और इन तीनों पे काम करना मतलब सिर्फ एक काम करना है आपको कि आपको कमेंट, लाइक और पोस्ट, ये तीन चीजों पे ध्यान देना है, तो आपका ये तीनों फैक्टर ग्रो होते जाएगा। और एक चीज और है, जब आप स्टोरी बनाओ तो उसको ऐसा बनाओ कि लोग आपके प्रोफाइल तक पहुंचे, तब जो आपकी सेलिंग है वो बहुत ज़्यादा बढ़ते जाएगी, धीरे धीरे बढ़ते जाएगी। ये जो मैंने बताया है सिर्फ आपको ऑर्गेनिक रीच के बेस पे बताया है। अगर आप यहाँ पर पेड एड्स का यूज करते हो तो ये जो चीज़ है ये बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, इवन आपको इंस्टेंट सेल भी आना स्टार्ट हो सकते हैं। और जो फनल है, ईमेल मार्केटिंग है, रीटारगेटिंग है, ये सब बैकअप का खेल है, बट फ्रंट में आपको ट्रैफिक चाहिए और ट्रैफिक इन फैक्टर्स के वजह से आता है। तो इन चीज़ों को आप स्टडी करना स्टार्ट करो, फिर आप देखोगे ऑटोमेटिकली आपको बहुत सारा सेल आना स्टार्ट हो जाएगा, बहुत सारी चीज़ें समझ आना स्टार्ट हो जाएंगी। Because ये जो पूरा गेम है सोशल मीडिया का वो एनालिटिक्स पे टिका हुआ है, समझने पे टिका हुआ है कि आप कैसे इस चीज़ को स्टडी कर सकते हो। गाइज यहाँ मैं कुछ मिनट्स में बहुत सारी चीज़ें आपको बता के चल जाता हूँ, बट आपको इसको लिटरली लिखना है और इसको और स्टडी करना है गूगल के द्वारा और समझना है कि मैंने क्या कहा, because एक वीडियो में हर चीज़ों को कवर करना ईजी नहीं है। तो गाइज अगर आप चैनल पे कहीं से आ गए हो तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस करो, because इसी तरह की वीडियोस आपको डेली यहाँ मिलती हैं। और लाइक करो इस वीडियो को, because आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियोस लेके आने के लिए। See you next time, bye bye, जय हिंद।